वेल्कम फ्रेंड्स सब्सक्राइब करें मेने चैनल को एंड बेल आइकोन पर क्लिक करें जिसे की अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आती रहें सो लेट्स मेक दिस ट्रेस करते हैं इस ड्रेस को बनाने के लिए हमें आप एक साड़ी देंगे यह थोड़ा फंकी रहेगा इसलिए मैंने यहां पर फ्रोरर प्रिंट्ट चूस किया है आप चाहें तो अपने चाहिस के कोई भी साड़ी या फैब्रेक ले सकते हैं यहां पर दिख सकते हैं कि इसमें एक इसे मैं काट के निकाल दूँगी क्योंकि यह ड्रेस से साथ होड़ा मैच नहीं करेगा ड्रेस के लिए हम पहले बॉटम काटेंगे बॉटम काटने के बाद जो रिमेरिंग पार्ट होगा हम उसी में टॉप की कटिंग करेंगे इसके बॉटम के लिए हम साथ को टूफोर्स करेंगे जिससे की 90 डिए एंगल का दिखाई देगा मट आप इसे कटिंग करने के बाद यह फूल सर्कल 180 डिए का दिखाई देगा इसके लिए हम साथी की लेंद जो कि यहां पस 44 है उसी के अकॉर्डिंग साथी को पुरी तरि श्कर में 54 इंचिज का ही ड्रॉ करेंगे यंज गया देडर करेंगे एंसी कटींग दूसरे बैटेंगी यहाँ भी हमने चौनर कर लिया है 180 को 90 बनाकी अब करके अ अब हम बिल्कुल इसी इस ना प्लू को फॉलो करकल अस्तर की भी कट टिंग लेंगे हम अस्तार की फैब्रिक और मेंड फैब्रिक को पिंस से जॉइंट करके मसीन से इसके सिलाई कर लेंगे हम बॉटम को पहले से प्रिपियर करके रख लेंगे जन टॉप की कटिंग करेंगे अब हम सबसे पहले ड्रेस का टॉप बनाएंगे जो कि यहां पर बहुत डिफिकल्ट नहीं है लेकिन सबसे अलग है यही इसमें डिफरेंट चीज है बाकि बॉटम तो आप पहले के वीडिय चुके हैं कि कैसा रहता है इसके लिए हम पेपर को टूफोर्ट करेंगे और उपर से यहां डेड़ इंच मार्क कर लेंगे क्योंकि इसका जो नेक है वो हर्टर नेक होगा साथ ही यह ऑप्शनलर भी होगा इसलिए यहां पस उपर से हम दो से थोड़ा ज्यादा लेंगे न ऐसे नेक लैन और शोल्डर पटन आप किसी छोटी ड्रस के लिए यह टॉप के लिए यूज कर सकते हैं अब हम इसका आम होल वाला हिस्ता बनाएंगे इसके लिए कॉलर के मेड़ से पांच इंचिस नीचे ड्रॉ करेंगे जिसकी सिधाई हमें आम होल के जस नीचे भी मिलत एंग बन सके इस तरीके से हम नेक इसे जॉइंट कर लेंगे इसे आपको साफ साफ दिखाईए देगा यह जिसमें आपको यह शोल्डर पूरा ओपन रहेगा अब इस arm hole या आप इसे shoulder hole भी कह सकते हैं आप उसमें आप princess sim बनाएंगे जो कि मैंने आपको पहले की वीडियो में बता रहा हुआ है कि princess cut कैसे की जाती है actual में इसका जो टॉप है वो फिल से नहीं दिखेगा तो आप चाहें तो princess cut बना भी सकते हैं टॉप में और without simple भी बना सकते हैं लेकिन मैं यहाँ बता दे रही हूँ आपको princess cut बनाने के लिए मैं यहाँ पस mid में से draw करूंगी इस mark से एक curve बनाएंगे इस mark से अब हम यहाँ पस princess sim draw करेंगे जो कि आप पहले देख चुके हैं मैं यहाँ पस आई बटन में आपको पहले की लिंक डाल दूंगी आप उसमें देख सकते हैं बाकि आप इसमें से follow करके भी देख सकते हैं अगर आप चाते हैं कि टॉप थोड़ा मोटर साइज को हो तो आप अस्तर को टूफोल्ड भी रख सकते हैं ड्रेस की बॉटम की कटिंग के बाद जो रिमेनिंग क्लॉट बच्छा था अब उसी में हम टॉप की कटिंग करेंगे इसको रख के आप टॉपी कटिंग कर सकते हैं इसके लिए एम गुना यूज सम्पिन पिन से स्टेक कर लेंगे जिससे यह मूव ना करें पिकाज यह जॉजट कपड़ा है तो बहुत ही मूव करता है तो आप भी आप पिन का यूज कर सकते हैं विजाओ पिन भी यूज कर स चाहेंगे बना सकते हैं इसे अब हम बैक की कटिंग करेंगे बैक की कटिंग का मेजर्मेंट भी यही रहेगा इसके लिए हम फिर से हम पेपर लेंगे और उसमें ड्रॉ करेंगे पेपर पे बस प्रॉंट की कटिंग को रखके इसकी आउटलाइन को ड्रॉ कर लेंगे बीच प्रिंसेस सेम को इसमें ड्रॉ करने के जबत नहीं है अब पहले की तरह ही कपड़े को भी इसी मेजर्मेंट के अकॉर्डिंग काट लेंगे बस इसमें बैक में जो प्लेट जलेगी वह आप इसे कट करने के बाद भी डाल सकते हैं यहां पर सम मार्क करेंगे बीच में और नीचे में भी एक इंच या डेड़ इंच का मार्क करेंगे जैसे आपको फिटिंग चाहिए और इसे उपर वाले माक से मिला देंगे दर इसे दबा के भी सिल सकते हैं आप या तो फिर आप इसे कट करके भी सिल सकते हैं इस तरह से आपकी प्लेट्स रेडी हो जाएगी जो कि बैक की अच्छे फिटिंग देने के लिए बहुत है ज़रूरी होता है अब बैक की दोनों पिसस रेडी हो चुकी है अब हम इसके मीड में चेन एड़ करेंगे चेन एड़ करने का तरीका मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है कि यहां पर हम पहले से सेविंग कर लेते हैं उसके बाद इसमें चेन एड़ करते हैं अब आगे और पीछे दोनों ही हिस्से को आपस में जोड लेंगे अब यह टॉप इस तरीके से रेड़ी हो चुका है अब हम इसकी नेक लाइन बनाएंगे जो कि एक कॉलर होगी इसके लिए हम एक पेपर लेंगे जिसमें नेक की मेजर्मेंट लेंगे और उससे थुआ सा कर्व काटती हुए कॉलर बना लेंगे कॉली बनाएंगे जटनाएंगे जो न इसकी दिंआ ser को चॉधैंग। यह मैंगे ज रिएंगे जरसी इसकी额 में म्टॉवडवे एसकी व संट 1 Ăनैंगे 1 ā1 आैंगे 1 č मैं 7 1 āई 1 चैंग고 हुआ भंगे । जि ए्भक है개 कर हो hm अब कॉलर्ण के अपर पोर्शन को सिलने के बार ये कुछ इस प्रकार का दिखेगा अब इसे टर्न कर लेंगे और आरेंड की हल्प से इसे आरेंड कर लेंगे जिसे ये फ्लैट हो जाए और सिलने में थोड़ी हेल्प हो और इससे इसकी फिनिशिंग में बहुत ही अच्छी दिखाई देगी अब इस लड़ी हो चुके कॉलर को हम टॉप की नेक में एड़ करेंगे इसके लिए हम कॉलर को थोड़ा सा अंदर की और मोगेंगे और नेक के बीचों-बीच में इसे रख के सुई और धागे से इसकी कच्छी सिलाई कर लेंगे देन मसीन से सीविंग करके इसे स्ट्रॉंग कर लेंगे इस काम को आपको बहुत ही केरफुली करना है विकोस फैबरिक बहुत ही स्लिपरी है झाक है झाक है घुजिक बीच ट्सक्राटा कुढ़ या लृड़े ये, विक ठरस pięć अल मायुद ही कॉलर को पर्थेक्ट लीच के बाद अब ड्रेस का बॉटम जो हमने पहले से ही रेडिकल के रखा हुआ है उसे हम इसमें अटेच करेंगे आप इसके लिए पिन की हैल्प ले सकते हैं आप चाहें तो डारेक्ट मशिन से भी खुल सकते हैं अब टॉटम से परफेक्ट ली अटेच हो चुका है आपको आप ये ड्रेस का लुक दिखाई दे रहा होगा आप इसमें हम चेन एड़ करेंगे इसके लिए थोड़ा सा बॉटम की हिस्से में हम स्लिक लगाएंगी दन इसे चेन को इसमें एड़ करेंगे तो तरीके से आप प के ले भी अटेच किया हुआ है करेंगे करी सर्फ आप करेंगे तो कर वहा है इसे कचेन एटान को जोगा है और बॉतल भी अच्छे तरीके साटेश हो चुका है अब हम इसके आस्तीन में या आम हो या फिर आप कह सकते हैं इसके शोल्डर वाले हिस्से में हम फ्री राइड करेंगे यह फिल इसमें हाफ इससे तक ही जॉइंट करेंगे यहां बस मैं फाइफ इंचिस ले रही हूं हम इ मेजर्मेंट ने लेंगे फ्रील आप अपने अकॉर्डिंग लग सकते हैं जैसा आपको साइज चाहिए रहे का वैसा यहां मैंने फिल के लिए डेर इंच का रेडियस लिया हुआ है जो पेपर के कोनी में दोनों और टिक कर लेंगे दन एक सरकल से यह जॉइंट कर लेंगे दन सरकल को स्टार्ट पॉइंट लेके वहां से सिक्स इंचेज मार्क करेंगे और वहीं से थ्री इंचेज भी मार्क करेंगे क्योंकि यह पेपर के फोर फोल्ड्स हैं सो यह ओपन करने पे कुछ इस प्रकार का दिखाई देगा नाओ जहां पर थ्री इंचेज मैंने मार्क किया था वहां से राउंड करते हुए हम सिक्स इंचेज पे ले जाएंगे बट मेक शूर कि मेजरमेंट यूनिफॉर्म ही इंक्रीज करें अब हमारा फ्रील का मैजरमेंट रडी हो चुका है अब इसे मेन कपड़े में रखके मार्क कर लेंगे और कटिंग कर लेंगे जो छोटा हिस्सा है वह फ्रील का उपर का हिस्सा है और जो राउंड बड़ा हिस्सा है वह नीचे का हिस्सा है अब सारे फ्रिल रडी हो चुके हैं अब यह बीच में जहां सर्कल दिख रहा है वहां से इसे कटके से फ्री कर लेंगे अब इस फ्रील को यह नेक के नीचे शोल्डर वाला हिस्सा जोके मैं पहले से ओपन किया हुआ है वहां से अटेच करेंगे अब जहां पर फ्रील अटेच किया गया है उस हिस्से को आप राउंड करके इसमें तरपाई कर लेंगे इसकी एजिस को सिक्यूर कर लेंगे अगर आपकी फिनिचिंग अच्छी है तो आपसे डायेक मैसिन से भी कर सकते हैं अब यह फ्रील पुई तरह किसे अटेच हो चुका है अब फिन की एजिस को सिक्यूर करने के लिए इसमें आप पीकू कर सकते हैं अब सबसे लास्ट स्टेप बॉटम की एजिस को पीकू से सिक्यूर कर लेंगे एजिए और उक्रविवदाना लाग एजिए इसमें पार्ड़ इसमें धुट्पर मुटमूर कर लेंगे